नमस्कार दोस्तों, क्या राफेल ने चाइनीज मिलिट्री को इतनी टेंशन दे दी है कि उन्हें अपने जे ट्वेंटी को फाइनली फॉरवर्ड बेस पर लगाना पड़ गया? क्या भारत स्वदेशी हथियारों पर काम कर भी रहा है या सिर्फ बातें ही की जा रही हैं? क्या सारी चाइनीज बैलिस्टिक मिसाइल्स सिर्फ तीन ही इंडियन एयरबेस को न्यूट्रलाइज कर पाएंगी? भारत जो super sukhoi अपग्रेड करवाने की प्रोसेस करवा रहा है, उसका मुकाबला पाकिस्तान के f16 व jf17 block 3 कर पाएंगे या नहीं? इन्हीं सब बातों के फैक्ट बेस्ड जवाब मैं लाया हूं आपके लिए इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला सवाल शुभम जी का है, जो सवाल करते हैं कि चाइना ने अपने फॉरवर्ड एयरबेस पर जे ट्वेंटी को भी तैनात कर दिया है, क्या भारत के राफेल इनका सामना कर पाएंगे? शुभम जी, ये राफेल का ही कमाल है कि चाइना साउथ चाइना सी वाले फ्रंट पर, जहां चाइना का मुकाबला अमेरिका, ताइवान व जापान के साथ है, उस फ्रंट से कुछ जे ट्वेंटी फाइटर जेट्स को हटाकर, यानी कि उस फ्रंट को कमजोर करके इन कुछ जे ट्वेंटी फाइटर जेट्स को भारत के नजदीक लगाया गया है। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि चाइना को पता है कि उनके जे टेन या रशियन फाइटर जेट्स की चाइनीज कॉपी यानी कि जे इलेवन, जे फिफ्टीन व जे सिक्सटीन राफेल का सामना करने की काबिलियत नहीं रखते हैं। वास्तव में अब राफेल व चाइनीज जे ट्वेंटी की टक्कर से दुनिया को पता चल पाएगा कि वास्तव में जे ट्वेंटी स्टेल्थी है भी या नहीं, उसका रडार कैसा है, उसमें जो P L fifteen air to air missile लगी है, क्या वाकई उनकी रेंज 200 किलोमीटर है या सिर्फ यह एक चाइनीज क्लेम है? क्या राफेल का रडार अपनी सुपीरियरिटी साबित कर पाएगा? क्या राफेल में लगी मीटियोर बीवीआर मिसाइल, जिसे दुनिया की सबसे बेहतरीन एयर टू एयर मिसाइल बताया जाता है, यही मीटियोर मिसाइल जे ट्वेंटी के स्टेल्थ को ब्रेक कर पाती है या नहीं? राफेल का आईआरएसटी सिस्टम, जो 100 किलोमीटर दूर से ही किसी भी फाइटर जेट को उसकी इंजन की गर्मी से ट्रैक कर लेता है, वह जे ट्वेंटी को लॉक कर पाता है या नहीं? जे ट्वेंटी की मिसाइल्स राफेल के स्पेक्ट्रा काउंटर मेजर सिस्टम के सामने टिक पाती है या नहीं? चाइनीज जे ट्वेंटी के बारे में पूर्व एयरफोर्स चीफ ने भी कहा है कि यह स्टेल्थी नहीं है, इसे कई बार सुखोई थर्टी एम के आई का रडार ट्रैक कर चुका है। वैसे भी स्टेल्थी फाइटर जेट में कभी कनार्ड विंग्स नहीं लगाए जाते हैं जो रडार क्रॉस सेक्शन को बढ़ाने का काम करते हैं। ऐसे में अगर जे ट्वेंटी में स्टेबिलिटी और मैन्यूवर्स के लिए कनार्ड विंग्स लगाए गए हैं तो यह स्टेल्थ प्रोफाइल को खराब कर देते हैं। कनार्ड विंग्स राफेल में भी लगे हैं, लेकिन राफेल स्टेल्थ को ध्यान में रखकर नहीं बनाया गया है। राफेल ने एयर एक्सरसाइज में कई बार सुपर स्टेल्थी अमेरिकी एफ ट्वेंटी टू रैप्टर को भी रडार लॉक कर रखा है। जे ट्वेंटी की काबिलियत का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि जे ट्वेंटी के होते हुए भी चाइना को अपनी सुरक्षा के लिए रशिया से S U thirty five fighter jets खरीदने पड़े थे। भारत ने तो खुलेआम राफेल से जे ट्वेंटी को चैलेंज कर रखा है। क्या चाइनीज जे ट्वेंटी राफेल से टक्कर ले सकता है या नहीं, ये आगे आने वाला समय ही बताएगा। दोस्तों, अगला सवाल उमेश जी का है, जो सवाल पूछते हैं कि क्या हम स्वदेशी की बात ही करते रहेंगे या कुछ हथियार अपने देश में भी बना रहे हैं। उमेश जी, ये सवाल बार-बार उठाया जाता है, बात भी सही है। भारत दुनिया भर में हथियार खरीदने वाले देशों की लिस्ट में हमेशा दूसरे या तीसरे नंबर पर रहता है, तो जाहिर सी बात है स्वदेशी हथियारों से संबंधित सवाल उठेंगे ही। भारत में ज्यादा एडवांस्ड हथियार नहीं बनाए जाने के दो कारण थे। पहला तो यह कि प्राइवेट सेक्टर को डिफेंस सेक्टर से दूर ही रखा जा रहा था और जो सरकारी कंपनियां हथियार बना रही हैं उनमें ज्यादा अच्छी क्वालिटी देखने को नहीं मिल रही थी, जिस कारण हमें दूसरे देशों से हथियार खरीदने पड़ रहे थे। इसके अलावा हमारी सरकारें और फोर्सेस के कुछ बड़े अधिकारी भी कुछ खास कारणों की वजह से विदेशों से आए हथियारों को ही ज्यादा पसंद कर रहे थे। लेकिन अब बहुत कुछ बदल चुका है। फाइटर जेट्स में हम Tejas one A, Tejas M K two बना रहे हैं। हेलीकॉप्टर्स में कई यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स के अलावा अमेरिकी अपाचे जैसा लाइट अटैक हेलीकॉप्टर भी बना चुके हैं। होवित्जर की बात करें तो धनुष आर्टिलरी पहले से तैयार हो चुकी है। भारत फोर्ज कंपनी द्वारा बनाई गई भारत 52 होवित्जर, जो 155 mm की 52 कैलिबर वाली आर्टिलरी है और जो 48 किलोमीटर तक शेल्स को फायर कर सकती है, इस होवित्जर के आर्मी द्वारा किए जा रहे यूजर ट्रायल्स की फाइनल स्टेज चल रही है। इसी तरह से भरोसेमंद ट्रक माउंटेड आर्टिलरी सिस्टम भी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने तैयार कर ली है। इसी तरह की 200 ट्रक माउंटेड होवित्जर्स को खरीदा जाएगा। इसी तरीके से भारत ने स्वदेशी अर्जुन मार्क वन नाम का टैंक भी तैयार कर लिया है, जो हर मायने में दुनिया के बेहतरीन टैंक्स को टक्कर देने की काबिलियत रखता है। वहीं दुश्मन के टैंक को रोकने के लिए एंटी टैंक मिसाइल नाग भी बना ली गई है। भारत निगरानी के लिए कई तरह के छोटे व बड़े ड्रोन्स भी अब खुद ही बना रहा है। हम स्वाति रडार को दूसरे देशों को बेच भी रहे हैं। हमारे रडार्स इतने डेवलप हो चुके हैं कि हम शॉर्ट रेंज में आकाश व क्यू आर एस ए एम जैसे एयर डिफेंस सिस्टम बना रहे हैं, तो वहीं मीडियम रेंज के लिए पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम भी तैयार हो चुका है। 350 किलोमीटर तक की रेंज के लिए भी बैलिस्टिक मिसाइल्स डिफेंस सिस्टम के ट्रायल्स हो रहे हैं और जल्दी ही इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू हो जाएगी। दुश्मन के फाइटर जेट्स की निगरानी वाले नेत्रा जैसे अवाक्स भी हम स्वदेशी तौर पर बना रहे हैं।
दुश्मन पर अटैक करने के लिए हर रेंज की मिसाइल्स, फिर चाहे पृथ्वी, प्रहार, निर्भय, अग्नि सीरीज या सबमरीन से लॉन्च होने वाली के फोर, के फाइव व के फिफ्टीन जैसी मिसाइल्स ही क्यों ना हो, सबको हम अपने दम पर ही बना रहे हैं। दुश्मन की हर एक्टिविटी पर नजर रखने वाले निगरानी व कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स को हम खुद बनाकर इसरो की सहायता से अंतरिक्ष में स्थापित भी करने में सक्षम हैं। प्राइवेट सेक्टर नई से नई राइफल, बुलेट प्रूफ जैकेट व दूसरे बॉडी गियर्स को बनाकर सामने रख रहे हैं। नेवी के लिए जरूरी कॉर्वेट, फ्रीगेट व डिस्ट्रॉयर जहाज के अलावा अब तो सबमरीन्स व एयरक्राफ्ट कैरियर को भी स्वदेशी तौर पर ही बनाया जा रहा है। दोस्तों, ये सच है कि भारत ने हथियारों को स्वदेशी तौर पर बनाने का काम काफी देर से शुरू किया है, लेकिन अगले कुछ वर्षों में ही हम ऐसी कंडीशन तक पहुंच जाएंगे जहां हम हथियारों को विदेशों से खरीदने की जगह दूसरे देशों को बेचा करेंगे। दोस्तों, अगला सवाल कृष्णा वानी जी का है, जिनका सवाल है कि Pakistan के JF-17 Block 3 और f16 के मुकाबले super sukhoi ज्यादा ताकतवर है या नहीं। कृष्णा जी, ये तीनों फाइटर जेट्स अलग-अलग कैटेगरी के हैं, जहां jf17 Block 3 एक लाइट वेट कैटेगरी का फाइटर जेट है जिसका सही कंपैरिजन Tejas के साथ ही हो सकता है। Pakistan के f16 जो बेहद पुराने वेरिएंट के हैं, ये f16C व D variant medium weight category में आते हैं, जिनका सही कंपैरिजन भारत के mig29 के साथ हो सकता है। रही बात super sukhoi की, तो भारत के सुखोई 30 MKI heavy weight category के फाइटर जेट्स हैं जो ज्यादा रेंज, ज्यादा पावरफुल रडार व ज्यादा मिसाइल्स को ले जाने की काबिलियत के लिए जाने जाते हैं। सुखोई 30 MKI को अपग्रेड करने के ऊपर काम चल रहा है, जिसे super sukhoi प्रोग्राम का नाम दिया जाता है। इसके तहत इन भारतीय सुखोई 30 MKI में बेहद पावरफुल लॉन्ग रेंज वाले ASA रडार जो फिलहाल SU-57 में लगाए जाते हैं, वह सुखोई 30 MKI में लगाया जाएगा। SU-35 वाला AL-41 इंजन लगने के साथ ही कुछ स्टेल्थी फाइटर जेट वाले फीचर्स भी सुखोई 30 MKI में जोड़े जाएंगे। यानी साधारण शब्दों में बात करें तो super sukhoi अपग्रेड के बाद भारत के सुखोई 30 MKI Chinese SU-35 से कहीं ज्यादा काबिलियत वाले हो जाएंगे। अब अगर इन तीनों फाइटर जेट्स की बात करें तो जिस फाइटर जेट का साइज ज्यादा बड़ा होगा और इंजन जितना पावरफुल होगा वह फाइटर जेट उतना ही ज्यादा ताकतवर माना जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ज्यादा रेंज वाले रडार व एडवांस्ड एवियोनिक्स के लिए ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, जो jf17 का छोटा और कम powerful RD-93 engine generate नहीं कर सकता है। ऐसे में अगर jf17 में भले ही 300 किलोमीटर रेंज वाला SU-35 का रडार लगा दिया जाए तो भी कम इलेक्ट्रिसिटी के कारण इसकी रेंज 100 से 120 किलोमीटर तक ही रहेगी। jf17 Block 3 में कुछ चेंजेस किए जा रहे हैं। इसमें ASA radar, IRSC system जैसे फीचर्स जोड़े जा रहे हैं जो Tejas 1A में पहले से ही लगे हुए हैं।
बात करें मीडियम वेट कैटेगरी की तो पाकिस्तानी f16 जो बेहद पुराने ए, बी, सी व डी वेरिएंट वाले हैं, उनमें ना ही एएसए रडार है और ना ही आईआरएसटी सिस्टम लगे हुए हैं, ना ही उनके एवियोनिक्स ज्यादा अच्छे हैं। जबकि इसी मीडियम वेट कैटेगरी के भारतीय मिग 29 को यूपीजी स्टैंडर्ड में अपग्रेड किया जा चुका है, जिससे इनमें 200 किलोमीटर रेंज वाला जूक एएसए रडार के साथ ही ज्यादा अच्छे नए वेरिएंट के इंजन लगाए जा चुके हैं। साथ ही mig 29 upg के एवियोनिक्स भी लेटेस्ट वेरिएंट के हैं। यानी साधारण शब्दों में भारतीय mig 29 upg Pakistani f16 से हर मामले में बेहतर हो चुके हैं। हाँ, अगर पाकिस्तान f16 के लेटेस्ट वेरिएंट यानी कि f16 viper को खरीदता है, तब थोड़ा सा एज पाकिस्तान को जरूर मिल सकता है। दोस्तों, अगला सवाल देवांग कपासी जी का है, जो पूछते हैं कि हार्वर्ड स्कूल की एक रिपोर्ट कहती है कि भारत के एक एयरफील्ड को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने के लिए चाइना को 220 बैलिस्टिक मिसाइल्स चाहिए होंगी। ये कैसी कैलकुलेशन है, please explain. Devang ji, ballistic missiles पहले आकाश में काफी ज्यादा ऊंचाई पर जाती हैं और फिर अर्थ की ग्रेविटी के प्रभाव में अपने टारगेट के ऊपर बहुत तेज गति से आकर गिरती हैं। लेकिन इसी ट्रेजेक्टरी के कारण और बहुत ज्यादा स्पीड होने के कारण इन बैलिस्टिक मिसाइल्स की एक्यूरेसी ज्यादा अच्छी नहीं होती है। यानी 10 से 15 बैलिस्टिक मिसाइल्स में से सिर्फ एक या दो ही सही टारगेट पर गिरेगी। उसमें भी समस्या यह है कि फिक्स्ड पाथ और ट्रेजेक्टरी होने के कारण इन्हें आसानी से एयर डिफेंस सिस्टम से न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। यानी अगर बिल्कुल सही निशाने पर 10 मिसाइल्स आ रही हैं तो उनमें से भी 7 से 8 मिसाइल्स को एयर डिफेंस सिस्टम ही रोक देंगे। अब अगर जैसे तैसे एक या दो बैलिस्टिक मिसाइल्स एयरफील्ड तक पहुंचती भी हैं तो वो इतने बड़े एयरफील्ड और मजबूत कंक्रीट बंकर्स में खड़े फाइटर जेट्स को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती हैं। इसके लिए 10 से 12 बैलिस्टिक मिसाइल्स सटीक निशाने पर लगनी चाहिए। साथ ही एयरफील्ड पर एयर स्ट्रिप को तुरंत रिपेयर करने की फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है। इसलिए पूरी तरह से एक ही एयरफील्ड को डिस्ट्रॉय करने के लिए 150 से लेकर 200 बैलिस्टिक मिसाइल्स का इस्तेमाल चाइना को करना पड़ेगा। भारत के पास इतने सारे फॉरवर्ड एयरबेस के अलावा बहुत सारे सपोर्टिंग एयरफील्ड भी मौजूद हैं। यानी चाइनीज मिसाइल्स जिनकी संख्या लगभग 600 से 700 तक है, ये सारी इस्तेमाल होने पर भी भारत के सभी एयरफील्ड्स नष्ट नहीं हो पाएंगे। दोस्तों, ये थे आपके कुछ डिफेंस संबंधी सवाल जिनके सटीक जवाब तलाशने के लिए मैंने जितना हो सका उतनी रिसर्च की, बुक्स को पढ़ा, रिव्यूज को चेक किया, ऑफिशियल वेबसाइट्स को चेक किया, ताकि आप तक एकदम सटीक फैक्ट बेस्ड जवाब ला सकूं। अगर आपके मन में भी इसी तरह के कुछ डिफेंस संबंधी सवाल हैं तो उन्हें आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।